हेलो बच्चों, आज हम PRESENT PERFECT Continuous TENSE सीखेंगे। पिछले वीडियोस में हमने आपको पहले भी काफ़ी सारे टेंसेस सिखाए हैं, आज हम PRESENT PERFECT Continuous सीखेंगे। तो सबसे पहले इसका रूल जान ले क्या है कि देखिए, अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो हैज़, अगर सब्जेक्ट प्लूरल है, पी से प्लूरल, ठीक है, तो हैव, फिर बीन लगेगा, बी डबल एन बीन, फिर वर्ब में आई एन जी और फिर ऑब्जेक्ट रखेंगे, ठीक है। अब आगे देखिए कि अब जैसे क्वेश्चन है कि एक हिंदी में लिखा है कि वह दो बजे से अपना काम कर रही है, ठीक है। तो ये टेंस जो है हमको समय का ज्ञान कराता है। सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये बात समझने की कि ये टेंस हमको समय का ज्ञान कराता है। आपको हर सेंटेंस में कोई ना कोई समय की बात लगेगी। अब अगर हमको जैसे सेंटेंस है कि वह दो बजे से अपना काम कर रही है, तो जब हमको मालूम है कि इसमें टाइम दिया हुआ है दो बजे से, तो इसके लिए हम सिंस यूज़ करते हैं, S I N C E since. और अगर हमें कंफर्म नहीं है टाइम कि हमको उसके लिए गणित लगानी पड़ेगी तो फॉर यूज़ करते हैं। तो वी स्टार्ट, वह दो बजे से अपना काम कर रही है, तो हमें हम पहले भी चेक कर चुके हैं कि सब्जेक्ट कैसे निकालते हैं, कौन लगा के या किसके लगा के। तो कौन दो बजे से अपना काम कर रही है, वह लड़की का है, वो हमें पता चला काम कर रही है तो शी लिखेंगे। अब ही शी इट सिंगुलर होता है तो हैज़ लगाएगा। शी हैज़ बीन, हमने जैसे कि रूल है देखिए, हैज़ बीन, फिर अपना, वह दो बजे से अपना काम करे। सब्जेक्ट जो काम करता है वो वर्ब होता है, काम कर रही है क्या, अपना। शी हैज़ बीन डूइंग, कर, करने को क्या कहते हैं, डू, वर्ब में आई एन जी लग गया, डूइंग हर वर्क, अपना काम, ठीक है। क्या कर रही है, अपना काम, ये ऑब्जेक्ट है अपना काम, और ये कर रही है ये वर्ब है, तो वर्ब है तो वर्ब में आई एन जी लग गया, डूइंग हर वर्क कब से, दो बजे से। तो हमें समय यहाँ पर फिक्स मालूम है कि दो बजे से करें तो since two o'clock, this is the rule, ठीक है। अगर आई एम रिपीटिंग, अगर सब्जेक्ट सिंगुलर है तो हैज, अगर सब्जेक्ट प्लूरल होगा तो हैव, फिर बीन रखिए, फिर वर्ब की आई, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में आई एन जी रखेंगे, हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में ही आई एन जी लगता है। फिर ऑब्जेक्ट और फिर सिंस या फॉर जो भी आएगा आपके लिए, अगर समय निश्चित है, जैसे यहाँ पर दो बजे से एग्जैक्टली वो बता रहे हैं तो सिंस टू ओ क्लॉक, अगर समय से नहीं, एग्जैक्ट समय नहीं बता रहे होंगे तो फॉर, ठीक है। और एक बात और है कि हम पहले भी अपने वीडियो में परवा बता चुके हैं कि PRESENT PERFECT TENSE, ये जो टेंस होता है इसका रूल जो है इसके नाम में ही छुपा होता है। परफेक्ट प्रेजेंट है तो देखिए है है करके आएगा कि वह दो बजे से अपना काम कर रही है, बच्चा दो घंटे से सो रहा है, तुम इस शहर में चार वर्ष से रह रहे हो, है ना, सब प्रेजेंट में लगेगा। और परफेक्ट जहाँ भी लिख जाएगा तो वहाँ हैज़ हैव हैड में से ज़रूर लगेगा। और कंटिन्यूस लगेगा तो वर्ब में आईएनजी ज़रूर लगेगी। ठीक है, सब नाम में ही छपा है कि अगर हमें PRESENT PERFECT Continuous TENSE के बारे में सोचना है तो इसका मतलब है कि उसमें हैज़ हैव या हैड में से भी एक आएगा। ठीक है, अब चूंकि ये प्रेजेंट है तो हैज़ या हैव आएगा, और हैज़ हैव क्या, सिंगुलर है तो हैज़, प्लूरल है तो हैव, परफेक्ट है तो इसका मतलब है हैज़ हैव हैड में से आएगा, लेकिन चूंकि ये PRESENT PERFECT लिखा है तो यानी कि हैज़ या हैव में से आएगा। कंटिन्यूस मतलब वर्ब में आईएनजी लगेगी। ये बस बीन जो है, बीन ये एक्स्ट्रा लगता है इसमें, और इस सिंस ऑफ फॉर वाला बात। ठीक है, तो नाम में ही ज़्यादातर रूल छिपा होता है उसका। अब हम इसी सेंटेंस को अगर हमसे कहा जाए कि चेंज इनटू नेगेटिव, आज हम साथ ही साथ सिखाएंगे कि नेगेटिव में कैसे चेंज कीजिए। तो देखिए, हमने पहले भी मालूम है, हमने पहले भी पढ़ा है कि लिंकिंग वर्ब के तुरंत बाद नॉट रख दीजिए। तो देखिए शी हैज़, अब देखिए इसमें लिंकिंग वर्ब पूरा यहाँ से हैज़ बीन पूरा लिंकिंग वर्ब है, लेकिन हमने पहला वाला लिंकिंग वर्ब हटाया और उसके तुरंत बाद नॉट रखा, सॉरी नॉट रखा। She has not been doing her work since two o'clock. जितना बड़ा भी लिंकिंग वर्ब हो, इसमें पूरा हैज बीन लिंकिंग वर्ब था, लेकिन जो है हमने बस पहला हिस्सा लिंकिंग वर्ब का जो भी पहला हिस्सा है वो हटाया, उसके तुरंत बाद नॉट रख दीजिए, बाकी जितना बड़ा भी लिंकिंग वर्ब हो पड़ा रहने दीजिए उसको। ठीक है, she has not been doing her work since two o'clock. देखिए इस हैज और बीन के बीच में हमने यहाँ पर नॉट लगाया है। अब इसी का अगर हमको इस अफर्मेटिव सेंटेंस का अगर हमको इंट्रोगेटिव बनाने के लिए कहा जाए तो हम कैसे करेंगे? हमने पहले भी पढ़ा है कि इस लिंकिंग वर्ब को आगे कर दीजिए, ठीक है, हैज और बाकी सब कोई चेंज नहीं होगा, और शी इसको लिंकिंग वर्ब को आगे करना, इस लिंकिंग वर्ब के पहले पार्ट को, और ये बीन को कुछ नहीं छूना, वो बस अपनी जगह पर स्थिर रहेगा। ठीक है, हैज को आगे कर दीजिए, शी, अब शी का एस छोटा हो जाएगा क्योंकि पहला अक्षर ही हम बड़े से लिखते हैं ना, हैज हम लिख चुके हैं। हैश अगर किसी का नाम होता तो हम बड़े से लिखते क्योंकि प्रॉपर नाउन हमेशा बड़े से लिखा जाता है। Has she been doing her work since two o'clock, ठीक है, और question mark in the end. कितना सिंपल है। ठीक है, आप वो दूसरा सेंटेंस देखिए। नेक्स्ट सेंटेंस, बच्चा दो घंटे से सो रहा है। ठीक है, देखिए इसमें भी समय दिखा रहा है कि दो घंटे से सो रहा है, इसमें ये नहीं बता रहा है कि दो बजे से सो रहा है। ठीक है, तो अब देखिए इसकी इंग्लिश हम पहले सब्जेक्ट निकालेंगे क्योंकि हमको मालूम है सब इंग्लिश लिखने का तरीका है subject, linking verb, main verb and the object. तो बच्चा दो घंटे से सो रहा है, तो सब्जेक्ट क्या है, कौन दो घंटे से सो रहा है, बच्चा, ये हमारा सब्जेक्ट है। द चाइल्ड, किसी पर्टिकुलर बच्चे की बात हो रही है।
द चाइल्ड अब चाइल्ड जो है सिंगुलर होता है, क्योंकि चिल्ड्रन प्लूरल होता है इसका तो चाइल्ड हैज़ लगेगा, क्योंकि सिंगुलर है subject the child has been लगेगा फिर, है और वर्ब क्या है इसमें? बच्चा जो क्या काम कर रहा है? सोने का काम कर रहा है, सो रहा है। देखिए, रहा रही को हम I N G से दिखाते हैं। तो child has been sleeping है, अब ये कि दो घंटे से, है ना? अब हमको दो घंटे से हम हम, अब हम ये सोचें कि भैया अभी तो ग्यारह बज रहा है ना तो दो घंटे से सो रहा है तो नौ बजे सोया होगा। अगर इस टाइप की हमको गणित लगानी पड़े किसी चीज़ में तो आप फॉर लिख लीजिए। और जहाँ पर ऐसे पहले सेंटेंस देखिए कि वह दो बजे से अपना काम करे, कोई गणित नहीं लगानी पड़ी साफ साफ क्लियर था कि दो बजे से काम करे तो सेंस। लेकिन अगर हमको जहाँ पर गणित लगानी पड़े कि अच्छा इस समय ग्यारह बज रहा है तो दो घंटे से सो रहा है तो करीब नौ बजे सोया होगा, इस टाइप की गणित जहाँ भी लगानी पड़े तो वहाँ फॉर रख दीजिए और कभी गलत नहीं होगा आपका। The child has been sleeping for two hours, very simple. ठीक है, अब इसका नेगेटिव हमको करने के लिए कहा जाए कि इस अफर्मेटिव को आप नेगेटिव में ट्रांसफॉर्म कीजिए। ठीक है, तो अगेन द चाइल्ड हैज़, हमने देखिए पूरा इतना बड़ा लिंकिंग वर्ब है, हैज़ बीन पूरा लिंकिंग वर्ब है, लेकिन हमने हमने पहले भी पढ़ा है कि पहला पार्ट इसका छोड़िए उसके तुरंत बाद नॉट रख दीजिए और फिर ये वाला पार्ट इसका रखिए। जितना बड़ा भी लिंकिंग वर्ब है आपको पहला पार्ट छोड़ के नॉट लगाना है, कहीं आप नॉट नहीं लगा सकते कि कहीं भी नॉट रख दिया, ऐसे गलत हो जाएगा। The child has not been sleeping for two hours, so simple. अगर अब हमसे इस हरे वाले को अफर्मेटिव सेंटेंस को इंट्रोगेटिव में चेंज करने के लिए कहा जाए कि change into transform this sentence into interrogative, तो देखिए कि फिर तो हम मालूम है कि सिर्फ लिंकिंग वर्ब का ये वाला पहला पार्ट जो है तो उसी को सबसे आगे रख देंगे, लिंकिंग वर्ब सबसे आगे रख देंगे, फिर बिल्कुल वैसे ही फिर उसको दोबारा यूज़ नहीं करेंगे। एक बार लिंकिंग वर्ब एक सेंटेंस में एक ही बार आता है। Has the child been sleeping for two hours. देखिए अब हमारा बोलने का एक्सेंट भी चेंज हो जाता है क्योंकि ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस है। Has the child been sleeping for two hours, जैसे लग रहा है कि हम पूछ रहे हैं किसी से ना, तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस को रीडिंग करते समय भी ध्यान रखना चाहिए, आपका एक्सेंट थोड़ा बदल जाना चाहिए, लगे कि कुछ पूछ रहे हैं। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट देखिए, तुम इस शहर में चार वर्ष से रह रहे हो। देखिए इसमें भी देखिए टाइम दिखा रहा है कि चार, क्योंकि ये टेंस ही पूरा समय के बारे में ज्ञान देता है हमको। ठीक है, तुम इस शहर में चार वर्ष से रह रहे हो, तो अब हम सब्जेक्ट निकालेंगे, कौन इस शहर में चार वर्ष से रह रहे हो? तुम, है ना, तो यू सबसे पहले सब्जेक्ट रखते हैं। अब सब्जेक्ट के बाद लिंकिंग वर्ब रखते हैं, तो हमें पहले भी मालूम है कि आई you we दे हमेशा प्लूरल कंसिडर किया जाता है। हालांकि देखने में ऐसा लग रहा है कि किसी हम किसी एक आदमी से बात कर रहे हैं।
हम्म, लेकिन हमको लग रहा है किसी एक आदमी से बात करें, लेकिन हमको ये भी मालूम है कि I you we they plural consider किए जाते हैं, इसलिए हम हैव रखेंगे यहाँ पर, नो हैज़। हमें लग, देखने में लग रहा है कि सिंगुलर है, लेकिन you plural consider किया जाता है हमेशा। तो यू हैव बीन लिविंग, है ना, तुम जो हो वर्ब क्या है, रह रहे हो, है ना, रहने का काम कर रहे हैं, तो यू हैव बीन लिविंग, रह रहे हो, रहे को हम फिर से रिपीट करें कि I N G से दिखाते, तो लिव में I N G लग गया तो living, you have been living कहाँ, इस शहर में, in this city, in this city, और सबसे एंड में टाइम का रखेंगे। अब यहाँ पर तो है चार वर्ष से, देखो अभी हम सोचना पड़ेंगे कि अच्छा अभी 2020 चल रहा है तो चार वर्ष से रह रहा है तो 2016 में से रह रहा होगा, है, तो जब इस टाइप की गणित लगानी पड़ रही है तो फॉर रख देंगे, ठीक है। अगर ये कहता है 2016 से रह, रह रहे हैं तो हमको फॉर नहीं लगा देता, हम सिंस लिखते हैं, लेकिन यहाँ पर हमको गणित लगानी पड़ रही है चूंकि, इसलिए हम फॉर लिखेंगे, for four hours, for four years, ठीक है। अब अब, अब हमसे कहा जाए कि इसको इंट्रो नेगेटिव में चेंज कीजिए, रेड नेगेटिव में चेंज कीजिए, तो वेरी सिंपल, जितना भी सेंटेंस लिखा लिखा रहने दीजिए, बस पहले वाले लिंकिंग वर्ब को छोड़ के, इतना बड़ा लिंकिंग वर्ब पूरा नहीं, इसके बीच में हमको नॉट लगाना है। पहला पार्ट के जो कुछ भी पहला पार्ट हो किसी भी टेंस में, तो उसके तुरंत बाद नॉट लगा दीजिए और बाकी सब पूरा उतार दीजिए। Living in this city, you have been living in this city for four years. अब हमसे कहा जाए कि इसको चेंज कीजिए इंट्रोगेटिव में, तो ये लिंकिंग वर्ब है, हम उसको आगे कर देंगे। हैव, क्या तुम इस शहर में चार साल से रह रहे हो, इसका तब ये हो जाएगा हैव यू, अब देखिए वाई को छोटा कर देंगे क्योंकि पहला अक्षर हम बड़ा लिख चुके हैं। हैव यू बीन, अब इसको हम इंट्रोगेटिव कर रहे हैं, have you been living in this city for two hours, for sorry four years. अब देखिए नेक्स्ट, देखिए मंगलवार से वर्षा हो रही है। देखिए हमने सारे टाइप के सेंटेंस इंक्लूड करने की कोशिश की है। अब मंगलवार से वर्षा हो रही है तो बच्चों हम आपको बता दें कि जो वेदर से रिलेटेड जितने भी सेंटेंसेस होते हैं, मौसम से रिलेटेड कि वर्षा हो रही है, धूप निकली है, तो वो उसके लिए न्यूट्रल प्रोनाउन इट लगता है, ठीक है। तो जैसे अब हम सोचेंगे इसमें ही लिखें, शी लिखें, क्या लिखें, मौसम से रिलेटेड हर सेंटेंस में आप न्यूट्रल प्रोनाउन इट यूज करेंगे, I T it. तो देखिए उसमें है कि मंगलवार से वर्षा हो रही है तो इट Has been he she it singular होते हैं, हम पहले भी आपको बता चुके हैं कि ही she it singular माने जाते हैं। तो इसलिए has it has been raining वर्षा हो रही है है ना? वर्षा हो रही को रेन कहते हैं रेन ओवर में I N G it has been raining अब यहाँ पर फिक्स है कि मंगलवार से हो रही है, वो कुछ फिक्स समय बता रहा है। तो सिंस सिंस ट्यूसडे हम डेज ऑफ द वीक हमेशा कैपिटल से लिखते हैं तो टी इसलिए कैपिटल रहेगा। It has been raining since Tuesday ठीक है? अगर हमसे इसको नेगेटिव करने के लिए कहा जाए तो अगेन इट्स वेरी सिंपल ये वाला हटाइए इट हैज़ और उसके तुरंत बाद नॉट रख दीजिए, इस वाले के बाद। It has not been raining since Tuesday ठीक है, अगर हमसे कहा जाए इसका इंट्रोगेटिव इंट्रोगेटिव बनाइए सो लिंकिंग वर्ब को आगे करेंगे। Has it been raining since Tuesday? And don't forget to put question mark in the end. So simple. ठीक है? अब अगला सेंटेंस देखिए। अगर अब अभी हमें क्यों को नहीं सोचना है, ठीक है? सेंटेंस है, लड़के नदी में दो घंटे से नहा रहे हैं, ठीक है? हम रिपीटिंग कि इस समय क्यों हमने लिखा हुआ है, लेकिन हमें इसमें कुछ स्पेसिफिक बात सिखानी थी इसलिए लिखा हुआ है। लेकिन हम अभी अभी आपको ये देखना है कि लड़के नदी में दो घंटे से नहा रहे हैं, इसको ट्रांसलेट करना है। तो कौन कौन नदी में दो घंटे से नहा रहे हैं? लड़के। तो सेंटेंस आया हमारा, ये सब्जेक्ट आया बॉयज, बॉयज है तो अब बॉयज प्लूरल है, तो देखिए इसमें भी समय का ज्ञान दे रहा है, दो घंटे से, है ना। हर सेंटेंस में आपको मिलेगा कि समय के बारे में बात करें। इस समय हमें क्यों नहीं सोचना है, हमें ये सोचना है लड़के नदी में दो घंटे से नहा रहे हैं। Boys have been bathing in the river. कौन कौन नदी में नहा रहे हैं? लड़के, सब्जेक्ट हो गया। अब ये क्या काम कर रहे हैं? नहाने का काम कर रहे हैं, वर्ब है तो वर्ब में I N G लग के देखिए ये लिंकिंग वर्ब है हमारा। फिर वर्ब आया, कहाँ नहा रहे हैं? नदी में, इन द रिवर, ऑब्जेक्ट है हमारा, ठीक है, इन द रिवर है। और फिर एंड में समय कितने, दो घंटे से, तो हमको फिर अगेन गणित लगानी पड़ रही है, कब से दो घंटे से लगा रहे हैं, तो अभी ग्यारह बजे तो नौ बजे शुरू किया होगा, उतनी गणित नहीं लगाएंगे, सीधे फॉर रखेंगे, फॉर टू आवर्स, ठीक है। Boys have been bathing in the river for two hours. अगर अब हमको इसके नेगेटिव करने का कहा जाएगा कि लड़के नदी में दो घंटे से नहीं, नहीं, नहीं नहा रहे हैं, ठीक है, तो हम यहाँ पर लिखा नहीं है हमने, लेकिन आप ध्यान दीजिएगा कि आपको समझ के करना है कि अब बॉयज बस हैव के बाद पहला लिंकिंग वर्ब का पार्ट छोड़ के नॉट लगा दिया, have not been bathing in the river for two hours. ठीक है, अगर आप ये इंट्रोगेटिव सेंटेंस आपको मिल जाए कि लड़के नदी में दो घंटे से क्यों नहा रहे हैं, ठीक है, इसमें क्यों जुड़ा है देखिए, है ना। अब यहाँ पर इंट्रोगेटिव वाला सेंटेंस देखिए कि हम्म, देखिए इसका इसको हमें क्यों की अंग्रेजी सबसे पहले रखनी है, सबसे लिंकिंग वर्ब जो हम लगाते हैं इंट्रोगेटिव सबसे आगे करते हैं इंट्रोगेटिव में, उससे भी पहले। तो लेकिन इसका एक सरल तरीका ये है कि आप जो अफर्मेटिव सेंटेंस अगर आप बना सकते हैं तो उसको पहले अफर्मेटिव बना लीजिए, क्योंकि अफर्मेटिव में हमें ये लिंकिंग वर्ब आप ही करना होता है ना। तो अभी हम इसको बड़ा नहीं लिख रहे हैं क्योंकि हमें वाई की भी अंग्रेजी उससे पहले रखनी है। Have boys been bathing in the river for two hours, question mark. और लेकिन हमको यहाँ पर क्यों की भी अंग्रेजी रखनी है, तो हमें क्यों की अंग्रेजी सबसे पहले रखनी है। Why have boys been bathing in the river for two hours. अगर क्यों, कहाँ, कब, कैसे, है ना, ये कुछ भी होता है तो उसकी अंग्रेजी सबसे पहले रखी जाती है, उसके बाद लिंकिंग वर्ब रखा जाता है। और या तो आप और धीमे धीमे आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपको ये फिर इतना पहले कि अफर्मेटिव बनाए फिर उसके बाद पहले वाई लगाएँ, ऐसा नहीं करना पड़ेगा, आपको प्रैक्टिस में आ जाएगा कि कब, क्यों, कहाँ, कैसे कि अंग्रेजी सबसे पहले रखो, फिर जो भी लिंकिंग वर्ब उसमें सेंटेंस में बन रहा है वो रखो और फिर बाकी पूरा बनाते चले जाओ। Thank you.